गल वेले दी फल मोसन दा ये एक पिंजाबी कहावत है जो आपने सुनी अभी जैसा कि आप जानते हैं कि मोसन गर्मा अपने जोरो शोव से चल रहा है और ये आमों का मोसन है और इस सलसले में मैंने ये दो वराइटिंग मुंठकब की है ये जो आम है इंडिया का आम है ताज है ये बहुत सोफ्ट है अंदर से और है जो भी आरी बहुत प्यारी सी गोल मोटोल सा है और जो दूसरी वराइटि मैंने मुंठकब की है ये पाकसानी आम है कलर में थोड़ा ज्यादा बलके येलो है थोड़ा सा ग्रीन ग्रीन भी नजर आ रहा है इसमें थोड़ा लंबू तो आज हम ठाके चेक करते हैं कि ये मज़ेदार ज्यादा है या पर ये तो अब हम देखते हैं चुरी भी हमारे पांस है प्राट के देखते हैं कूल से जादार मज़ेदार है कले मैं ये चेक करूंगा राजापूरी जो कैसा है जे जैसा के देख रहे हैं आप बाइर से बुल जो है गरीन है अंदर से जालो है अभी इसको खाव के देखते हैं एक दम मज़ेदा नीठा जोसी और बगहर रेशे के जैसे आप देखते हैं अभी जब आप जाते हैं इसके अंदर वह सारी नम्बे-लंबे से रेशे रहते हैं या ताटाइप और ताइप जोचीज़ रहते हैं जाए इसमें को चीज़ नहीं है और बोद मिठाए है कि अब मैं दूएखता हूं यह प्राक्सानियाम कि यह कैसा है जी यह थोड़ा सा कलर में रैडिश है और यलो नहीं है रैडिश टाइप है थोड़ा सा अब इसको खाते चाक करके देखते हैं यह भी मीठा है लेकिन अगर कंपेर दिया जाए तो यह थोड़ा हूँ से लंबा है कलर में थोड़ा सा डिफरेंट कलर है यह आपको दोनों का तलाव भी आता हूं यह पाक्सानी सिंड़ी यहाम क्या कलर है और यह है राजापुरी इंडिया यह तो दोनों मेंने टेस्ट करके देख लिए इसमें जो थोड़ा जूसी टाइप जादा और मेठा भी है मेठा यह भी है लिख्यट अवानुपरी अभी जादा है यह आधर मेठाज फ़सी टेन लेकिन इसमें तोला सा प्योसी टाइप यह रहा है इसमें कोड़ाध कर्थां आप के आप लेकें सिक्पड़ा लेकिन अभी मेठा है जिकनें एक अचा ना करा लेकिन में यह जाबर आज का बीनर है झाल झाल